हाइ फ्रेंड्स मैं हूँ तौकेर आलं फ्रेंड्स मेरे एक सबस्क्राइबर हैं और उनका नाम है तशनीम आपने कमेंट बॉक्स में पूछा में हैब टू और माइट हैब टू का क्या यूज है यह एक बहुत दिर्चस टॉपिक है और इस topic में कुछ बारीकिया हैं जो आपको carefully समझना होगा तो चलिए देखे friends वो क्या बारीकिया है जहां अक्सर student गलती करते हैं Friends इस तरह के sentences जहां कहते हैं आपको काम करना पढ़ सकता है यानि हमारे Hindi sentences के last में आता है ना पढ़ सकता है या ना हो सकता है इस तरह के sentences में obligation का पता चलता है यानि किसी को काम करने के लिए मजबूर किया जाता है या कोई आदमी कोई काम करने के लिए force हो जाता है और दूसरा यहां possibility दिखाई जाती है यानि संभाना या इमकान दिखाई जाती है कि ऐसा करना हो सकता है नहीं भी तो friends जैसा कि आप जानते हैं मैंने part 17 में आपको have to और has to का यूज़ बताया जहां मैंने आपको सिखाया कि उस तरह के sentences जहां इंसान कोई काम करने के लिए force हो जाता है हम have to या has to कर्यूज़ करते हैं जैसे मुझे दवा लेना पड़ता है मुझे अंगरी जी पढ़ाना पड़ता है मुझे रात में जागना पड़ता है तो friends इस तरह के sentences से पता चलता है कि कोई काम मैं नहीं करना चाता बट मुझे ऐसा करना होता है या मुझे ऐसा करना पड़ता है यह बात हमने part 17 में सीखा और friends आपने इस वीडियो में सीखा कि जब किसी काम की होने की possibility दिखाई जाए यानि काम होने की संभावना हो या इमकान हो तो आप में कर्यूज करते हैं जैसे वो जा सकता है ही में वो ओ सकता है वो नहीं भी जाए तुमारे पिता जी तुम्हें डाट सकते हैं Your father may scold you यहां हमने possibility दिखाया हो सकता है कि तुम्हारे पापा तुम्हें डाटे हैं और नहीं भी तो फ्रेंड्स ये दो बात आप जानते हैं कि जब आपके सेंडेसे से फोर्स का पता चले या मजबूरी का पता चले तो आप have to या has to का यूज़ करेंगे और जब आपके सेंडेसे में possibility हो यानि संभावना हो तो आप में का यूज़ करेंगे लेकिन अब question ये है कि आप may have to या might have to का यूज़ करेंगे तो मैं आपसे कहूंगा friends कि may have to का यूज़ हम तब करते हैं जब हमारे सेंडेसे में obligation यानि किसी काम को करने के लिए force किया जाए और साथ ही साथ उस काम को होने की संभावना दिखाई जाए यानि possibility दिखाई जाए कि ऐसा हो सकता है तो friends जैसा कि आप जानते हैं मैंने part 17 में आपको have to और has to का यूज़ बताया कि उस तरह के सेंडेसे जहां इनसान कोई काम करने के लिए force हो जाता है हम have to या has to का यूज़ करते हैं जैसे मुझे दवा लेनी पड़ती है मुझे उसे डाटना पड़ता है और make use से संभावना यानि possibility का पता चलता है जब हम have to और make दोनों को mix कर दें तो जो चीज तयाद होगी वह होगी ना पड़ सकता है यानि यहां force और possibility यानि संभावना दोनों दिखाई जा रही है यह है आपका have to और यह है आपका make का यूज़ तो उमीद करता हूं friends कि आपको अब बात समझ में आ रही है कि अगर आप have to का यूज़ करेंगे या सिर्फ possibility यानि संभावना दिखाई जाएगी तो आप make का यूज़ करेंगे लेकिन जब आपके sentences में दोनों बात की जाए मजबूरी भी और संभावना भी तो फिर आप इस condition में may have to का यूज़ करेंगे कैसे करेंगे आईए इसे करके देखत हैं सबसे पहरे लिखा है आपको आप लिखेंगे you और न पढ़ सकता है यानि may have to और काम करना को इंगलिश में कहते हैं work आपको काम करना पढ़ सकता है you may have to work हम to के बाद work का first form का यमूज करते हैं उसे दिल्ली जाना पढ़ सकता है उसे he ना पढ़ सकता है may have to जाना के लिखेंगे go और दिल्ली के लिखेंगे to Delhi उसे दिल्ली जाना पढ़ सकता है he may have to go to Delhi तो friends आईए कुछ और example देखते हैं उन्हें वहां ठैरना पढ़ सकता है आईए friends इसे translate करते हैं इसके पहले कि मैं इसको translate करूँ इस sentence में क्या sense है ये बात आपको समझ में आना चाहिए और उमीद करता हूँ कि आप इस बात को समझ रहे हैं कि इस तरह के sentences में दो बात होती है पहला कि आप किसी काम को करने के लिए force है या मजबूर है और दूसरा या काम होगा ऐसी possibility है या ऐसी संभावना है जरूरी नहीं कि ऐसा हो सबसे पहले दिखा है उन्हें हम लिखेंगे देख फिर हम पीछे आएंगे और पीछे से translation करते आगे कि और आएंगे हो सकता है friends आप मेरे चैनल पर नए हो और आपको ये बात समझ में नहीं आ रही है कि ये क्या है तो मैं आप से कहूंगा friends कि हिंदी वाले sentences को इंग्लिस में कैसे translate करना है या इंग्लिस वाले sentences को हिंदी में कैसे translate करना है इसके लिए मैंने दो ट्रिक बनाया हुआ है अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो फिर आपको वो ट्रिक नहीं पता आप मेरे वीडियो को step by step देखिए यानि अगर आप मेरे वीडियो को part 1 से देखेंगे तो सारे concept clear हो जाएंगे पढ़ सकता है यानि may have to और ठैरना को कहते हैं इस्टे और वहां को कहते हैं there उन्हें वहां ठैरना पढ़ सकता है they may have to इस्टे there हम to के बाद वह का first form का यूज करते हैं हो सकता है friends आपके दिमाग में यह question आ रहा हो कि might have to का कभ यूज करेंगे तो मैं आपसे कहूंगा friends कि may have to और might have to के यूज में ज़्यादा फर्क नहीं है हम may have to का यूज तब करते हैं जब हमें दिखाना हो कि यह काम होनी की संभावना या possibility बहुत ज़्यादा है लेकिन अगर हमें यह कहना हो कि ऐसा होगा आईसी संभावनाएं बहुत कम है या ऐसी possibility बहुत कम है तो हम may के जगा पर might का यूज करते हैं यानि इस बात को छोटा में आप ऐसे समझ सकते हैं जब काम होनी की possibility ज़्यादा हो तो आप may have to का यूज करेंगे और जब काम होनी की possibility कम हो तो आप might have to का यूज करेंगे आपको you पढ़ सकता है might अब जब यहाँ पर हमने might have to लिखा तो पढ़ने वाला यह समझेगा कि यह काम होने की possibility या संभावना बहुत कम है और इंतजार करना wait तो फ्रेंड्स यहाँ गौर करें आपको इंतजार करना पढ़ सकता है इसके लिए अगर मैं आपसे कहूं you may have to wait तो आप समझेंगे कि ज़्यादा तर chances है कि आपको वहाँ इंतजार करना पढ़े यानि इंतजार करने की chances ज़्यादा है possibility ज़्यादा है लेकिन अगर मैं कहूं you might have to wait there तो इसका sense यह होता है कि बहुत कम chances है कि आपको वहाँ इंतजार करना पढ़े यानि आपको इंतजार करना पढ़ सकता है लेकिन chances यह संभावना बहुत कम है कि ऐसा हो तो उम्मीद करता हूं friends कि आपको may have to और might have to का यूज अच्छा से समझ में आया होगा कि जब मजबूरी और संभावना दोनों एक साथ आ जाए तो हम may have to या might have to का यूज करेंगे friends अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please share करना न भूलना अगर आपके मर में भी कोई doubts है तो please आप comment box में type करें मैं आपके doubts पर वीडियो बनाऊगा फिर मिलते हैं एक नए lesson के साथ एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाई झाल कि अगर, आपके नए कि लिए में बनाऊगा है झाल झाल